हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। और आज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इतना इंपॉर्टेंट है कि आपको एक किसी भी एग्जाम को आप देने जा रहे हैं, यूपी पीसीएस दे रहे हो, बिहार पीसीएस दे रहे हो, एमपी पीसीएस, कोई भी पीसीएस आप स्टेट पीसीएस देने जा रहे हैं, RO देना है समीक्षा अधिकारी, ठीक है, कोई भी BEO का एग्जाम देने जा रहे हैं, उन सब एग्जाम में आपको CENSUS OF INDIA के बारे में पता होना चाहिए। जन, जनगणना के बारे में आपको डाटा पूछा जाता है, बिल्कुल क्लियर आपको अच्छे से याद होगा तभी आप डाटा को क्लियर कर पाओगे। तो ये जो क्लास होने वाली है तो आपके दिख रहा होगा आपको हेडिंग CENSUS OF INDIA, जहां पर हम बात करेंगे जनगणना, भारत की जनगणना, जो कि आपके डाटा क्या है 2011 के डाटा की बात करेंगे यहाँ पर, क्योंकि नया सेंसस अभी आया नहीं है तो जो हमारे पास है उसी के भी हम चर्चा करेंगे, उसी की बात करेंगे। हर साल एग्जाम में 3 से 4 क्वेश्चन आपके इस सेंसस से पूछे जाते हैं। तो ये क्लास है, पूरी क्लास देखिएगा सभी लोग और क्लास को शेयर भी करिएगा दूसरे दोस्तों तक अपने, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है आप सभी के लिए, क्योंकि यहाँ पर कंप्लीट डेटा, कंप्लीट चीजें आपको मिलने वाली है। देखिएगा इस क्वेश्चन से, इस टॉपिक से, इस वीडियो से आपको सीधे सीधे आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो सभी लोग क्लास को देखेंगे और नोट्स हो सके तो जरूर बनाइएगा, ठीक है, हो सके नोट्स जरूर बनाइएगा सभी लोग। एक हमारा बैच, अ, स्टार्ट हो रहा है 17 अप्रैल से, आप बैच स्टार्ट हो रहा है हमारा मिशन आईएएस, ठीक है, हिंदी माध्यम के लिए है, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मीडियम में क्लासेस शुरू हो रही हैं। तो जो भी स्टूडेंट चाहते हैं UPSC की प्रिपरेशन करना तेईस, अ, चौबीस पच्चीस के लिए, वो उन सभी लोगों का स्वागत है यहाँ पर। तो आप इसको ऑनलाइन भी कर सकते हैं, ऑनलाइन आप एप्लीकेशन से exam drishti के ऐप को डाउनलोड करें, वहां से भी आप कर सकते हैं। और अगर आप दिल्ली में हैं, दिल्ली के आसपास एरिया में हैं और चाहते हैं दिल्ली में आके तैयारी करना, तो दिल्ली में आइए, कोचिंग में है, आप यहाँ पर ऑफलाइन में तैयारी कर सकते हैं UPSC की। इसमें अगर, अ, बात करेंगे, यहाँ पर हम बात करेंगे अगर कि ऑनलाइन क्लास होगी तो उसमें क्या मिलेगा आपको, 1000 घंटों की लाइव क्लासेस मिलेंगी, इसमें लाइव भी होंगी और कुछ क्लासेस आपको रिकॉर्डेड भी देखने को मिल सकती हैं। इसके अलावा अगर आप पढ़ाई करते हैं, आपको किसी भी तरह की समस्या आती है अपने नोट्स बनाने में, पढ़ाई करते वक्त किसी भी तरह का डाउट होता है, उन सब चीजों को डाउट सेशन भी आपसे यहाँ पर लिए जाएंगे, तो आप यहाँ पर इसको भी कर, अ, आपके लिए सुविधा रहेगी। दूसरी चीज अगर बात करें ड्यूरेशन की बात करें, समय अवधि कितनी लगेगी, तो 12 महीने का टाइम लगेगा ये पूरी क्लास कंप्लीट होने में, ठीक है। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मीडियम से है, तो जितनी जल्दी हो सके अपने बैच को, अपने, अ, नाम को रजिस्टर करवा लें, एडमिशन करवा लें, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, चलते अपने टॉपिक पे आते हैं, शुरुआत करते हैं। इंपॉर्टेंट सेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन हर साल देखने मिलेगा। अभी पूरा करेंगे क्लास तो आप खुद देखेंगे इस चीज को, अगर आप पेपर आपने देखा है जनगणना, भारत की जनगणना 2011 की बात करेंगे यहाँ पर। इसमें क्या है देखिए, लिखा भारतीय संविधान की धारा 246 में, धारा 246 के अनुसार देश की जनगणना कराने का अधिकार किसको सौंपा गया, तो संघ सरकार का अधिकार है, यानी कि ये किसके, संघ सरकार, संघ का विषय होए, जो जनगणना कराने का दायित्व किसका है, संघ का होता है। ये आपने पढ़ा हो कई बार एग्जाम में देखा हो, ये क्वेश्चन पूछा भी गया है, ठीक है। अब देखिए यह कहां पर है, तो यह संविधान की 7वीं अनुसूची में लिखा गया कि क्रम संख्या 69 पर अंकित है। 7वीं अनुसूची में लिखा गया जनगणना के बारे में बातें हुई हैं।
जनगणना संगठन के केंद्रीय केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन कार्यरत है। किसके अधीन आता है? जनगणना कार्यालय आपका जो है संगठन है ये केंद्रीय किसमें है? केंद्रीय गृह मंत्रालय यानी कि होम मिनिस्ट्री के अंदर ही आता है, जिसका उच्चतम अधिकारी जो है भारत का महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त होता है। कौन होता है? भारत का महापंजीयक जनगणना आयुक्त क्या है? इसका हेड होता है, जो ये कार्य को संपन्न कराने में अपनी पूरी भूमिका को निभाता है। यह देश भर में जनगणना संबंधी कार्यों को निर्देशित करता है। देश भर में जो जनगणना होती है उसको निर्देश निर्देश कौन करेगा? उसको निर्देशित करेगा ये जो आपके महापंजीयक और जनगणना आयुक्त हैं, तथा जनगणना के आंकड़ों को जारी भी करता है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे कौन निर्देशित करता है, कौन जारी करता है, तो एक ही व्यक्ति करेगा, दो अलग अलग नहीं करेंगे। स्टेटमेंट में क्वेश्चन देंगे तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, ठीक है। डाटा में फंसना नहीं है, और डाटा तभी याद होंगे जब आप डाटा को दो से तीन बार पढ़ोगे अच्छे से, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। वर्तमान में भारत के महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त कौन है? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको ध्यान ये जो दिया हुआ है सी चंद्रमौली नहीं है, अभी ये चेंज हो गए। वर्तमान में बात हो रही है, अगर वर्तमान में पूछे कौन है तो वर्तमान में है श्री मृत्युंजय कुमार नारायण। कौन है? श्री मृत्युंजय कुमार नारायण। श्री मृत्युंजय कुमार नारायण है, ध्यान रखें कौन है? श्री मृत्युंजय कुमार नारायण। तो ये आप नाम नोट कर लेंगे इनका। वर्तमान में अब जब आप एग्जाम देने जा रहे हो, मान लो कोई चेंज हो गया, मान लो कल आप एग्जाम देने, दस दिन बाद एग्जाम देने जा रहे हो और डाटा चेंज हो रहा है तो भी आपको चेंज करना है, ठीक है, वैसे रखे नहीं रहना। तो ये CRENT AFFAIRS का विषय हो जाता है श्री मृत्युंजय कुमार नारायण। श्री मृत्युंजय कुमार नारायण ये क्या है? तो ये जनगणना आयुक्त हैं, ठीक है, अभी वर्तमान की बात कर रहे हैं। 2011 की जनगणना यानी पंद्रहवीं जनगणना, अगर बात करें 2011 की जनगणना पंद्रहवीं जनगणना है, ठीक है, और स्वतंत्र भारत की सातवीं जनगणना है। ये अगर टोटल बात करें ये 2011 की जनगणना कौन सी पंद्रहवीं है, लेकिन स्वतंत्र भारत यानी भारत के आजाद होने के बाद ये सातवीं जनगणना है की शुरुआत महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त द्वारा कब करी गई? 1 अप्रैल 2010 से, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखना आपको। चलिए, सितंबर 2010 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जाति आधारित जनगणना की स्वीकृति प्रदान करी। कब करी? केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा कब किया गया? तो 2010 में किया गया था। सबसे पहले जाति आधारित जनगणना की बात हुई थी। 1931 ईस्वी के बाद पहली बार ऐसा हुआ है। कब हुआ? 1931 ईस्वी के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि 2010 में जाति आधारित जनगणना, आपको याद होना चाहिए न्यूज में ये चीज बारह बराबर कंटिन्यू रहे कि भाई जाति आधारित जनगणना सरकार कब करवाएगी। तो ये सबसे पहले कब हुआ? तो सबसे पहले 2010 में हुआ। नोट, नोट बना ले इसका कि सबसे पहले 2010 में जातीय आधारित जनगणना की बात हुई थी, स्वीकृति प्रदान करी गई थी, जो अलग से जून 2011 से, ठीक है, और सितंबर 2011 के बीच संपन्न हुई थी। कब संपन्न हुई थी और कब स्वीकृति प्रदान करी, ये दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। और सबसे पहले कब देखो दो हजार, सॉरी, उन्नीस सौ इकतीस में पह-, उन्नीस सौ इकतीस के बाद पहली बार ये हुआ है, कब? 2011 में। तो इसी ध्यान देंगे। अब देखिए जनगणना 2011 का शुभंकर क्या है? प्रगणक शिक्षा थी, ठीक है। इसका आदर्श वाक्य, ये क्वेश्चन आपके पीसीएस में पूछा गया है, आप 2018-19 के पेपर उठा के देखेंगे, ये क्वेश्चन, ये लाइन सीधे सीधे पूछी है कि भाई, अ, जनगणना जो हुई थी इसका आदर्श वाक्य क्या था? उसका आदर्श वाक्य क्या है? हमारी जनगणना हमारा भविष्य, हमारी जनगणना हमारा भविष्य। इंपॉर्टेंट है ये लाइन, इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। भारत में जनगणना की शुरुआत कब हुई? 1872 में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में शुरू हुई थी। किसके कार्यकाल में? लॉर्ड मेयो 1872 में।
चलिए, भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड मेयर लॉर्ड रिपन के, देखो नियमित रूप से अगर देखिए यहाँ पर क्या लिखा, लाइन लिखी नियमित रूप से अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में शुरू होती है। कब से होती है? लॉर्ड रिपन कार्यकाल में अठारह सौ इक्यासी में नियमित रूप से शुरुआत हो जाती है इस चीज की, ठीक है। तो एक एक लाइन, एक एक लाइन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखो अठारह सौ इक्यासी में जनगणना आयुक्त डब्ल्यू डब्ल्यू प्लाडेन, वही स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना उन्नीस सौ इक्यावन के समय जनगणना आयुक्त आर ए गोपाल स्वामी उन्नीस सौ उनचास तिरपन में हुई थी। और आधुनिक विश्व में सर्वप्रथम व्यवस्थित रूप से जनगणना कराने का श्रेय किसे? स्वीडन को जाता है। इंपॉर्टेंट लाइन है ये, ध्यान है, ये सीधे सीधे क्वेश्चन, ये एक एक लाइन आपके लिए क्वेश्चन है, इसीलिए बोल रहे हैं नोट्स जरूर बना लेना। चाहते हो कि जनगणना से बनने जो तीन चार क्वेश्चन आते हैं आपके सही हो तो आपके ऐसे ही सही होंगे चीजें, आप पढ़ो, नोट्स प्रिपेयर करो, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। जहां सत्रह सौ उनचास से पहली बार जनगणना कराई गई, वहीं दसवीं जनगणना की शुरुआत कब होती है? सत्रह सौ नब्बे से होती है, जो कि अमेरिका से शुरू हुई थी। तो दस की, जैसे हम निकालते हैं ना दस की वृद्धि दर, तो दस की जनगणना कराने की किसने शुरुआत करी? अमेरिका ने करी थी। कब करी? सत्रह सौ नब्बे से करी थी, ठीक है। और अठारह सौ एक में इंग्लैंड में जनगणना प्रारंभ हुई थी। ये फैक्चुअल पॉइंट है, इंपॉर्टेंट है सभी के। चलिए अब देखिए कुछ परिभाषाएं हैं, जैसे अगर बात करें जनसंख्या, डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन कैसे निकालते हैं, जन, जो जनसंख्या घनत्व कैसे निकालते हैं, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि जनसंख्या घनत्व का तात्पर्य प्रति वर्ग किलोमीटर निवासित औसत जनसंख्या से है। कितना है? प्रति वर्ग किलोमीटर, प्रति किलोमीटर नहीं है, याद रखेंगे इस चीज को, प्रति किलोमीटर नहीं, प्रति वर्ग किलोमीटर है। समझ में आ रही चीजें? तो ये सारी चीजें नोट कर लेना। देखिए जनसंख्या घनत्व क्या है? कुल जनसंख्या बटे कुल क्षेत्रफल, इसको निकालते हैं जनसंख्या घनत्व। ऐसे मान लो एग्जाम में यही फार्मूला ही पूछ लिया आपसे तो आपको पता होना चाहिए। लिंगानुपात कैसे निकालते हैं? प्रति एक हजार पुरुषों पर पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या को क्या कहते हैं? लिंगानुपात बोलते हैं, सेक्स रेशियो बोलते हैं। लिंगानुपात कैसा है? तो स्त्रियों की संख्या अपॉन पुरुषों की संख्या इंटू वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे और निकल आएगा सेक्स रेशियो निकल आएगा, लिंगानुपात निकल आएगा। चलिए आगे देखिए, शिशु लिंगानुपात जीरो छह वर्ष का होता है। कितना होता है शिशु लिंगानुपात? जीरो छह वर्ष के बच्चे होते हैं, उनको, उनको इसमें शिशु में गिनते हैं। तो जनसंख्या में जीरो से छह आयु में प्रति समूह में क्या है? प्रति एक हजार पुरुषों की जनसंख्या तुलना में उसी आयु समूह में, मतलब जीरो छह की बात हो रही है, स्त्रियों की संख्या को शिशु लिंगानुपात बोलते हैं, चाइल्ड सेक्स रेशियो बोलते हैं। सीएसआर लिखा है, इसको बोलते हैं चाइल्ड सेक्स रेशियो। तो जीरो छह वर्ष की बात हो रही है और एक हजार वही चीज है, तो शिशु लिंगानुपात जीरो छह वर्ष बटे बालकों की संख्या जीरो छह वर्ष की मल्टीप्लाई करेंगे और आंसर निकल आएगा। तो ये छोटी डेफिनेशन है जो आपको पता होनी चाहिए। अब साक्षरता दर क्या होती है? तो सात वर्ष और उससे अधिक आयु का जो वह आयु का जो व्यक्ति, ठीक है, किसी भाषा को समझ सकता है, यानी कि देखो सात वर्ष उससे अधिक आयु, मतलब सात वर्ष से नीचे बात नहीं हो रही, सात वर्ष उससे अधिक आयु का जो व्यक्ति भाषा को, किसी भी भाषा को समझ सकता है, लिख या पढ़ सकता है, वो क्या कहलाएगा? वो साक्षर कहलाता है, लिटरेट कहलाता है, ठीक है। और सात बार उससे अधिक आयु वाली कुल जनसंख्या में साक्षरों की प्रतिशत को जनसंख्या की साक्षरता दर कहते हैं। छोटी छोटी साक्षर क्या है, साक्षरता क्या है, तो आपको लाइनें यहाँ से क्लियर होंगी। मेंस के आंसर जब आप लिखते हैं तो इन चीजों को एक एक छोटी डेफिनेशन की बहुत वैल्यू होती है। आप एस्से के लिखा लिखने चलते हैं तो एस्से में भी आपको जब शुरुआत करनी है तो इस छोटी डेफिनेशन आपके बहुत काम आ सकती है, ठीक है। तो देखो सात वर्ष अधिक के कुल जनसंख्या में क्या है, साक्षरों के प्रतिशत को, जो साक्षरों का प्रतिशत है उसे क्या बोलते हैं, जनसंख्या की साक्षरता दर कहते हैं। साक्षरता दर बराबर साक्षरों की कुल संख्या बटे क्या है, सात प्लस आयु की जनसंख्या वाली कुल। इसको 100 से मल्टीप्लाई करना, थाउजेंड से नहीं होगा। एग्जाम में अगर दे तो कंफ्यूजन नहीं होना कि आपने सब में थाउजेंड थाउजेंड ऐड किया, यहाँ भी थाउजेंड ले लो, तो ये गलती हो जाएगी फिर। अब देखो दस की वृद्धि दर की बात करें, डिकेडल ग्रोथ रेट क्या होता है, यह दस वर्षों के मध्य जनसंख्या में प्रतिशत में जो वृद्धि होती है उसको व्यक्त करता है। डिकेडल ग्रोथ रेट क्या है, दस वर्षों के मध्य में, दस वर्षों के मध्य में जनसंख्या में प्रतिशत वृद्धि को व्यक्त करता है क्या, डिकेडल ग्रोथ रेट। या क्या है तो डीजीआर इसको बोलते हैं डिकेडल ग्रोथ रेट। ये आपके सामने यहाँ पर देखो क्या हंड्रेड से ही मल्टीप्लाई है। इन्हीं चीजों को देखना, ये चीजें एग्जाम में फॉर्मूला सीधे सीधे देके चार ऑप्शन देंगे, क्वेश्चन देखने में बड़ा लगता है तो लोग छोड़ देते हैं, ठीक है। ये चीजें क्वेश्चन का तो लोग छोड़ देते हैं, आपको छोड़ना नहीं है सारी चीजें, सारी चीजें करके आनी एग्जाम में, तभी दूसरों से वेटेज ले पाओगे, दूसरों से आगे निकल पाओगे फिर। चलिए अभी शिशु मृत्यु दर, ठीक है, और प्रति हजार जीवित जन्मे शिशुओं की संख्या के अनुपात में एक वर्ष से कम आयु वाले शिशु मृत्युओं की शिशु मृत शिशुओं की संख्या को दर्शाती है। यानी शिशु मृत्यु दर किसी वर्ष में प्रति एक हजार जीवित जन्म पर उसी वर्ष में मृत बच्चों, मतलब एक हजार में कितने बच्चे जीवित बच पा रहे हैं उसके ऊपर निकालते किसे, शिशु मृत्यु दर को, ठीक है। तो ये हमने आपसे कुछ डेफिनेशंस की बात की, कुछ परिभाषाओं की बात करी। अब आपको एक एक टर्मिनोलॉजी क्लियर, साक्षरता क्या है, साक्षर क्या है, शिशु लिंगानुपात क्या है, लिंगानुपात क्या होता है, ठीक है, ये पॉइंट्स आपके क्लियर होंगे तो आप आगे के जो डाटा हम लेने वाले हैं उन सारे डाटा को आप अच्छे से समझ सकते हैं। कोई डाउट हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करें तो आपकी चीजें वहां पर सॉर्ट आउट होंगी फिर। अब चलिए बात करें दो हज़ार जनगणना 2011 के तहत देश में पहली बार राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर बनाया गया। कब बनाया गया? राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर कब बनाया गया? नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर तैयार किया गया था 2011 में, जिससे, जिसमें देश के सभी नागरिकों के कुल 15 विवरण दर्ज कराने के अतिरिक्त 15 वर्ष तथा इससे ऊपर की वय के सभी नागरिकों के बायोमेट्रिक आंकड़े एकत्रित किए जा रहे हैं। तो इसमें है क्या, एनपीआर में क्या है, तो आपको पता है नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर है। कब आया? 2011 में। इसमें क्या है, तो बायोमेट्रिक आंकड़े इकट्ठा किए जाएंगे जो कि 15 वर्ष एवं इससे ऊपर की वय के सभी लोगों के। ये चीजें हैं। अब जो यहाँ पर एक नोट दिया है, नोट में क्या इंपॉर्टेंट है आपको ध्यान देना है कि जन, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000, कौन सी नीति है? राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 के अनुसार 2045 तक जनसंख्या क्या है, जनसंख्या की स्थिरता को प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया। तो आपसे एग्जाम में पूछें कब तक लक्ष्य रखा गया, पैंतालीस तक। सीधा सीधा क्वेश्चन बनेगा। ये जो क्लास आज की है बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि यहाँ से आपके एग्जाम में सीधे क्वेश्चन आएंगे। अगर आप चीजों को पढ़ लेंगे, समझ लेंगे और नोट्स वगैरह बनाएंगे तो ही कर पाएंगे। अब देखो दो हज़ार एक की जनगणना में भारत का प्रशासनिक विभाजन पांच सौ तिरानवे जिलों में किया गया था। जैसे दो हज़ार एक कंपेयर कैसे करेंगे भाई, कंपेयर करोगे दो हज़ार ग्यारह का डेटा पढ़ना हमें तो दो हज़ार एक से कंपेयर करोगे, क्योंकि दस साल के बाद डाटा निकाला जाता है। तो कहां से कंपेयर करें, दो हज़ार एक से। अब दो हज़ार एक में जो डाटा बनाया गया था तो पांच सौ तिरानवे जिलों को लिया गया था, लेकिन दो हज़ार ग्यारह में डाटा बनाया गया तो उसमें क्या है, छह सौ चालीस जिलों को लिया गया है। ठीक है, एक दशक की अवधि में दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह के बीच में क्या कुल सैंतालीस नए जिले बने थे। कितने? कुल सैंतालीस नए जिले बने हैं। और देखिए अब ये वाला क्वेश्चन पीसेस में भी पूछा गया है, महान विभाजक वर्ष किसे बोलते हैं? तो उन्नीस सौ इक्कीस को, नाइनटीन ट्वेंटी वन को क्या बोलते हैं, महान विभाजक वर्ष की संज्ञा दी जाती है। ये क्वेश्चन सीधे सीधे पूछा गया आपके एग्जाम में, पेपर उठा के देखेंगे, पेपर अगर आप देखते हैं तो आपको चीजें पता होंगी। ठीक है, तो ये चीज ध्यान देना, कब बोला गया है, तो उन्नीस सौ इक्कीस को महान विभाजक वर्ष की संज्ञा दी गई है। अब देखिए भारत में जनसंख्या की दस की वृद्धि ऋणात्मक रही है। कितनी रही ऋणात्मक? भारत में जनसंख्या दस की वृद्धि क्या रही है, ऋणात्मक। कितनी ऋणात्मक? माइनस जीरो दशमलव जीरो दशमलव थ्री वन। ठीक है, फलस्वरूप इस दशक में भारत की जनसंख्या में सतहत्तर लाख की कमी आई थी। कितनी? सतहत्तर लाख। कब है? तो दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह के बीच। ठीक है, इसीलिए उन्नीस सौ इक्कीस को महान विभाजक की संज्ञा दी गई। सॉरी, यहाँ पर ये ध्यान देना, ये दो हज़ार एक नहीं है, ये जो है कब की बात हो रही, तो यहाँ पर ऋणात्मक कितनी रही है, तो ये माइनस जीरो दशमलव तीन एक। कब से? तो ये जो दो हज़ार आप मनाते हैं ना महान विभाजक वर्ष, उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस सौ इक्कीस के दौरान रही है। ठीक है, उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस सौ इक्कीस के दौरान की बात है, तो इसे क्या बोलते हैं, महान विभाजक वर्ष बोलते हैं, महान विभाजक वर्ष। ठीक है, महान विभाजक वर्ष की संज्ञा दी जाती। अब देखो यही क्या है, यहाँ पर सतहत्तर लाख की जनसंख्या में कमी आती है, इसीलिए उसको महान विभाजक वर्ष बोला जाता है। भारत की जनसंख्या में सर्वाधिक औसत वार्षिक घातीय वृद्धि दर कितनी रही, तो उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर के बीच में रही है और यही दर्ज की गई थी सर्वाधिक घातीय वृद्धि दर कब है, कितनी है, तो यहाँ पर आपके पास डेटा है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। और अब देखो दो हज़ार एक ग्यारह की जनगणना के प्रमुख आंकड़े यहाँ पर दिए गए हैं। तो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या कितनी है, तो यहाँ पर डेटा आपके पास देखो लिखा है, ये कुल जनसंख्या। तो आपको एज it is data को नोट कर लेना, रट के जाना बिल्कुल अच्छे से। ठीक है, एक एक इक्कीस जीरो, ठीक है, यहाँ पर एक कॉमा लगा, ठीक है, ये कॉमा लगा, ध्यान रखना इसी को, इक्कीस जीरो, ऐसे मोबाइल नंबर की तरह इसको याद कर लो। ये क्वेश्चन पूछेंगे सीधे सीधे, डेटा पूछते हैं, जिसमें से ये जो डाटा दिया देखो इक्यावन दशमलव बत्तीस क्या है, पुरुष हैं, और forty eight point five three percent क्या है, ये महिलाएं हैं इस जनसंख्या में। ठीक है, डेटा आपको दिया, ये भी आपको याद रखना है, ये भी आपको याद रखना है, याद करोगे तभी काम चलेगा, इसके अलावा कोई रास्ता है नहीं इसका। ठीक है, अब देखो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या विश्व की जनसंख्या कितना है, सत्रह दशमलव पांच प्रतिशत है। कितना? सत्रह दशमलव पांच, मतलब विश्व की कुल जनसंख्या कितना है, सत्रह दशमलव पांच प्रतिशत है। और जनसंख्या वार्षिक वृद्धि दर उन्नीस सौ इकहत्तर से घटकर वन पॉइंट सिक्स फोर हो गई। कितनी हो गई है, घटकर कितनी हो गई, वन पॉइंट सिक्स फोर हो गई है।
सॉरी यहाँ पर ध्यान देना, ये थोड़ा डाटा यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया है तो सही कर लेंगे। ये 1.97 परसेंट से घटकर कितनी 1.1.64 प्रतिशत हो प्रतिशत हो गई है। और देखिए दस की वृद्धि दर इक्कीस दशमलव पाँच प्रतिशत से घट करके क्या होगी, बारह दशमलव दो प्रतिशत हो गई है। नागालैंड की दस की वृद्धि दर कितनी है, तो यहाँ पर जीरो पॉइंट सिक्स प्रतिशत है, कितनी है, जीरो पॉइंट सिक्स। तो ये डाटा हम यहाँ पर लिख रहे हैं, इसको नोट कर लेना सब लोग, ठीक है। तो ये जनसंख्या में वार्षिक वृद्धि दर कितनी हो, घट गई कितनी, 1.97 से 1.64 हो गई, जबकि दस की वृद्धि दर इक्कीस दशमलव पाँच प्रतिशत घटकर बारह दशमलव दो प्रतिशत हो गई है। और नागालैंड की दस की वृद्धि दर जो कि कितनी रही, ऋणात्मक। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया कि नागालैंड ये कौन सा राज्य है जिसकी दस की वृद्धि दर नेगेटिव रही है। कई बार क्वेश्चन पीसीएस में, आरओ में, कई सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, तो आपको याद है कितनी है, zero point six percent, zero point six percent हो गई है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए जनसंख्या घनत्व तो 325 प्रति व्यक्ति किलोमीटर से बढ़कर कितना हो गया, तो अब हो गया तीन सौ बयासी चल रहा है इस प्रेजेंट टाइम पे। यानी अभी आपके पास आंकड़े जो भी है 2011 के ही आपको ऐड करने हैं, क्योंकि नया सेंसस 2021 में आना था, लॉकडाउन या कोरोना की वजह से नहीं आ पाया है। आगे कब आएगा अभी कोई पता नहीं इसका, तो जो भी है आपके पास अभी आपको इससे ही काम चलाना है, ठीक है। अब देखिए लिंगानुपात क्या होगा, लिंगानुपात देखो कितना था, 933 था, बढ़ करके 943 हो गया है। शिशु लिंगानुपात जीरो छह वर्ष के बीच में 927 से बढ़कर कितना हो गया, 918 हो गया, ठीक है। ये 927 से घट करके कितना 918 हो गया, 943 देखो वो, वो क्या है यहाँ पर जो क्या बढ़ गया, और वहां पर कितना हो गया 927 से ये घट गया है। तो कितना घटा कितना बढ़ा इसे आपको ध्यान रखनी है। जीरो छह शिशु लिंगानुपात कितना होता है, जीरो से छह के बीच की बात होती है। अब जनसंख्या में साक्षर लोगों की संख्या कितनी है, sixty eight point four eight percent से बढ़ करके कितना 73% हो गया। और पुरुषों में साक्षरता दर कितनी हो गई, तो सेवन देखो seventy five point two six percent से घटकर कितनी हो गई, ये यहाँ पर लिखना है, ये बढ़ी बढ़ी हुई, तो कौन सा डाटा बढ़ रहा है कौन सा घट रहा है, देखो ये बढ़कर कितना हो गया एट्टी अस्सी दशमलव निन्यानवे प्रतिशत। और महिलाओं की साक्षरता दर क्या हो गई, तिरपन दशमलव सड़सठ से बढ़ करके कितनी हो गई, छाछठ प्रतिशत हो गई। ये क्वेश्चन पूछा गया पीसीएस से कि महिलाओं की साक्षरता दर कितनी हो गई है, तो छाछठ प्रतिशत हो गई। कभी कभी एग्जाम में 65.9 देंगे आपको, तभी आपको यहीं पर रहना है। ये वाला भी डाटा आपका पूछा गया था, ये 64 वाला, कि भारत साक्षरता दर कितनी है, साक्षर लोगों की संख्या कितनी है, तो sixty eight, sixty four point eight four. Data से आपको ध्यान रखना है कि अगर पूछे 2001 का तो ये बताना है, अगर पूछे 2011 का तो ये, तो आपको दोनों याद रखना पड़ेगा, ठीक है। दोनों याद रखना, कंपेरिजन में पढ़ना है, कंपेयर करके, इसीलिए आपके सामने जो चीजें हैं ये कंपेयर में बनाई गई हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, ग्रामीण क्षेत्र में अगर बात करें न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है ग्रामीण क्षेत्र में, तो वो है आंध्र प्रदेश। कहाँ पर साठ दशमलव चार प्रतिशत। अब देखो यहाँ पर कितना है, ये बात हो रही ग्रामीण क्षेत्र में, जबकि हमारे पास कितना है, इंडिया का कितना है 73 है, लेकिन न्यूनतम साक्षरता ग्रामीण क्षेत्र में कहाँ पर, आंध्र प्रदेश में। अब शहरी क्षेत्र में न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है, उत्तर प्रदेश है, कितनी पचहत्तर दशमलव एक है। शहरी क्षेत्र में न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है, उत्तर प्रदेश है ये। तो ये आपको डेटा है कितना है यहाँ पर, पचहत्तर दशमलव एक प्रतिशत।
तो यहाँ पर न्यूनतम हो गई शहरी, न्यूनतम ग्रामीण, न्यूनतम शहरी में उत्तर प्रदेश है, न्यूनतम ग्रामीण ग्रामीण की बात करें तो आपका आंध्र प्रदेश है। डेटा को चार पांच बार हमारे साथ बोलो, सुन रहे हो तो बोलते भी रहना, तभी याद होगा ये। ग्रामीण क्षेत्र में सर्वाधिक साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है? केरल है, 93%। देश में अब तक पूर्ण साक्षर घोषित किए गए एकमात्र राज्य, यह भी क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में। जो क्लास है बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी तक आपने जितनी शॉर्ट वीडियो, छोटी छोटी वीडियो जो आपकी पाँच दस मिनट की आ रही है, उन सबको आपने देखा होगा। ये क्लास थोड़ी सी लंबी हो सकती है क्योंकि यहाँ पर डेटा की बात है, डेटा में कंप्रोमाइज नहीं करेंगे, वो सारी चीज आपको दी जाएंगी। जनगणना 2011 के अनुसार देश में अनुसूचित यानी एससी के व्यक्तियों की कुल संख्या बीस दशमलव चौदह करोड़ है, जो कि कुल जनसंख्या कितना प्रतिशत, सोलह दशमलव छह प्रतिशत है। और 2001 में कितना था, सोलह दशमलव दो प्रतिशत था। मतलब क्या हो गया, एससी पॉपुलेशन जो है थोड़ी सी इंक्रीज हुई है, थोड़ी सी बढ़ गई है। पहले कितनी थी, दो सोलह दशमलव छह थी, दो हज़ार एक में कितनी थी, तो सोलह दशमलव दो थी, सिक्सटीन पॉइंट टू। अब 2011 में जो एससी पॉपुलेशन के लिंगानुपात कितना है, nine hundred forty five, नौ सौ पैंतालीस है। याद रखना, एग्जाम में सीधे क्वेश्चन पूछते हैं ये सारे। 2001 से 2011 के दौरान देखें अगर बात करें तो जो एससी पॉपुलेशन है 10 की वृद्धि दर कितनी हुई है, तो बीस दशमलव आठ। यह भी क्वेश्चन आया हुआ है, यह भी क्वेश्चन आया हुआ है। चलिए आगे देखते हैं। और 2011 में 11 की जनगणना के अनुसार देश में अनुसूचित जनजाति एसटी व्यक्तियों की कुल संख्या कितनी है। अब देखो एसटी की बात हो रही है यहाँ पर, अनुसूचित जनजाति की बात हो रही है, ठीक है। ये कितनी है, 10.43 करोड़ है, जो कि कुल जनसंख्या कितना है, 8.6%। यह ध्यान रखना यहाँ पर 8.6% है। कितनी है, 8.6% है, ये चीज ध्यान रखना, 8.6% है ये, ठीक है। और 2001 में कितनी थी अगर बात करें तो यह थी टू एट पॉइंट टू परसेंट। तो यह भी क्या हो गई, बढ़ गई है, ठीक है। जैसे सिक्सटीन पॉइंट सोलह दशमलव दो प्रतिशत S T, S C population थी 2001 में, सोलह दशमलव छह परसेंट हो गई कब, तो ये बढ़ गई है आपकी 2011 में। तो दोनों पॉपुलेशन एससी और एसटी दोनों की परसेंटेज जो है 10 की जो क्या हो गई, बढ़ गई है, ध्यान रखना इस चीज को। अब 2001 में अनुसूचित जनजातियों का लिंगानुपात 900 कितना, 990 था 2001 में, और 2011 के दौरान कितना हो गया, बढ़ गया है। कितना बढ़ गया ये, तो ध्यान रखें कितना बढ़ा है। देखो ये कितना था 2001 में, 2001 में आपको कितना था, तो ये डाटा आपका दिया हुआ है यहाँ पर, एसटी लिंगानुपात 990 है 2011 के अनुसार, ठीक है। यहाँ पर ये 2001 नहीं होगा, इसको हटा लेंगे, ठीक है। 990 है 2011 के दौरान, ठीक है। और 10 की वृद्धि दर कितनी हुई, तो तेईस दशमलव सात प्रतिशत रही। यह भी पूछा गया, यह भी पूछा गया, ठीक है। सब पढ़ लेना, सब दो से तीन बार वीडियो को देखना तो आपको याद हो जाएगा। जनगणना 2011 के अनुसार देश की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या की अगर बात करें तो इकतीस दशमलव दो प्रतिशत है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। और ग्रामीण जनसंख्या कितनी, sixty eight point eight percent है। इसीलिए क्या कहते हैं, भारत कहाँ बसता है, भारत गांव में बसता है। कहाँ बसता है भारत, भारत गांव में बसता है, शहर में भारत नहीं बसता है। आपको ये डाटा, ये आंकड़े आपको बता रहे हैं कि भारत क्या है, नगरीय संख्या देखो कितनी है पूरे देश में, 31.2%, जबकि ग्रामीण पॉपुलेशन कितनी, 68.8% है आपकी क्या, ग्रामीण पॉपुलेशन, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना, नोट्स वगैरह देख लेना, इसको समझ लेना अच्छे से।
अब तो 2001 में नगरीय जनसंख्या जो सत्ताईस दशमलव आठ तथा ग्रामीण जनसंख्या जो है सत्ताईस बहत्तर दशमलव दो प्रतिशत है। नगरीय जनसंख्या कितनी है? सत्ताईस दशमलव आठ है दो हज़ार ग्यारह के, दो हज़ार एक के अनुसार। राज्यों में सिक्किम की जनसंख्या सबसे कम है, सबसे छोटा, सबसे जनसंख्या सबसे छोटा कौन सा? सिक्किम है। इसकी जनसंख्या से कम जनसंख्या वाले चार केंद्र शासित प्रदेश है, जैसे कौन है? अंडमान निकोबार है, दादर नगर हवेली है, दमन दीव एवं लक्षद्वीप, ठीक है। तो अगर क्रम पूछे तो क्रम इस तरह लगाना, सिक्किम, अंडमान निकोबार, दादर नगर हवेली, दमन दीव और लक्षद्वीप। ये क्या है? जिनकी जनसंख्या जो है क्या है? सिक्किम के बाद कम है। कौन से केंद्र शासित प्रदेश है? तो यहाँ पर आपको चारों नाम दिख रहे होंगे, यही चारों नाम आपको याद रखने हैं, ठीक है। चलिए, तो ये आपके लिए कुछ डाटा है जो आपको याद करना है। ये लाइन वाला डाटा पूरा दिया हमने आपको, ये डाटा अच्छे से याद करना है, अच्छे से समझ लेना है इसको। ये वीडियो हमारी लंबी ना हो, इसके लिए हम क्या करेंगे, जो अलग इसका थोड़ा डाटा है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए लेकर आएंगे। अभी आपको लोग इतना याद करना है, इतना समझना है, अच्छे से वीडियोस को देखें। ओके, चलिए। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते होंगे अच्छे होंगे, ठीक है। तो हम लोग अपने टॉपिक शुरू करेंगे, हमारा सेंसस टॉपिक चल रहा है, उसी पर हम लोग बात कर रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं, कुछ सेंसस के बारे में हमारी कुछ जानकारी है जिसमें कुछ बातें अभी और बाकी हैं जो हम लोग करेंगे आगे। चलिए यहाँ से हम लोग बातें करेंगे, थोड़ी सी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, कुछ डेटा है जिसको आपको रिवाइज करना है, अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन हर साल आपको एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन हर साल देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर बात हो रही जनसंख्या के बारे में बात करें, यहाँ पर जनसंख्या की बात हो रही, भारत के सर्वाधिक जनसंख्या वाले पांच राज्य कौन से, जहां पर सबसे ज्यादा जनसंख्या मिलती है वह राज्य अगर क्रम से पूछे कौन है, तो पहला है आपका उत्तर प्रदेश, जहां पर सोलह दशमलव इक्यावन प्रतिशत जनसंख्या रहती है। उसके बाद महाराष्ट्र, तीसरा बिहार, चौथा पश्चिम बंगाल और पांचवा आपका आंध्र प्रदेश है। तो अगर आपको इसे पांच नहीं याद रखें तो आपको तीन कम से कम जरूर से जरूर याद रखें, उत्तर प्रदेश और दूसरा कौन सा है, उसके बाद है महाराष्ट्र, फिर आपका बिहार आता है। पश्चिम बंगाल चौथे नंबर भी ये क्वेश्चन पूछा गया पीसीएस में है। अब देखिए यहाँ बात हो रही है न्यूनतम जनसंख्या वाले पांच राज्य कौन से, तो सबसे कम जनसंख्या अगर जो है वो कहाँ पर, सिक्किम में है, उसके बाद मिजोरम में, फिर अरुणाचल प्रदेश में और उसके बाद गोवा में, फिर नागालैंड में। नागालैंड की अगर बात करें, देखिए यहाँ पर क्या है, यानी सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है, उत्तर प्रदेश है, और न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है, तो वो सिक्किम है। ये एक लाइन आपको याद रखनी है जिससे आपको सर्वाधिक जनसंख्या और न्यूनतम जनसंख्या कौन से राज्य है तो आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा इस बात को कि न्यूनतम जनसंख्या सबसे नीचे कौन, सबसे नीचे नागालैंड है, सबसे टॉप पर कौन सा है, सिक्किम होगा, सिक्किम है ये, ठीक है। चलिए आगे देखिए यहाँ पर दश की वृद्धि दर की बात करते हैं तो सर्वाधिक दस की वृद्धि दर वाले पांच राज्य कौन से हैं। सर्वाधिक दस की वृद्धि यहाँ पर देखो लिखा है बढ़ते हुए क्रम, ठीक है, सही कर लेंगे, बढ़ते हुए क्रम की बात हो रही है। तो मेघालय है, अरुणाचल प्रदेश है, बिहार है, जम्मू कश्मीर है, मिजोरम है। ये क्या है, दस की वृद्धि दर वाले पांच राज्य हैं। सबसे पहला है मेघालय, फिर अरुणाचल प्रदेश, फिर बिहार और फिर जम्मू कश्मीर। ये पांच राज्य हैं जो कि बढ़ते क्रम में अगर बात करें यहाँ पर दस की वृद्धि, सबसे ज्यादा दस की वृद्धि कहाँ है, मेघालय, अरुणाचल, फिर बिहार।
तो डेटा को दो से तीन बार पढ़ेंगे तभी याद होंगी चीजें, रटने वाली चीजें हैं बिल्कुल। न्यूनतम दस की वृद्धि दर कौन से हैं पांच राज्य? तो न्यूनतम में आता है नागालैंड आपका, जहां पर नकारात्मक भी हो, हो गई है। और केरल में बात करें, गोवा और फिर आंध्र प्रदेश, फिर आपका सिक्किम। तो आपको तीन राज्य नागालैंड, केरल और गोवा, ये तीन कैसे राज्य हैं? ये तीन वो राज्य जिनकी जनसंख्या न्यूनतम है। यहाँ पर तो न्यूनतम दस की वृद्धि वाले ये पांच राज्य हैं, न्यूनतम दस की वृद्धि वाले पांच राज्य हैं। अब जनसंख्या घनत्व की बात करें, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले पांच राज्य कौन से हैं जहां पर जनसंख्या घनत्व सबसे ज्यादा है? जैसे आपका बिहार है, फिर पश्चिम बंगाल है, फिर केरल है, फिर उत्तर प्रदेश और फिर हरियाणा। अगर बात करें उत्तर प्रदेश की, जैसे क्वेश्चन पूछा गया पीसीएस में कि उत्तर प्रदेश की जनसंख्या घनत्व कितना है, तो आठ सौ उनतीस है। कितना है? आठ सौ उनतीस है। अगर बात करें यहाँ पर तीन टॉप कौन से टॉप पे अगर बात करें तो बिहार सबसे जहां पर जनसंख्या घनत्व सबसे ज्यादा है। जनसंख्या घनत्व के बारे में हमने बात कर ली तो आपको पता होगा जनसंख्या घनत्व होता क्या है। फिर उसके बाद आता है किसका नंबर, पश्चिम बंगाल का, फिर आएगा केरल और चौथे नंबर पर आपका यूपी है। तो कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे कि देश में जनसंख्या घनत्व के स्थान के बारे में अगर बात करें तो यूपी कौन सा, यूपी का आपका है यहाँ पर चौथा स्थान, ठीक है। उसके बाद फिर हरियाणा आता है। चलिए अब यहाँ पर न्यूनतम जनसंख्या घनत्व, यहाँ पर देखना सबसे कम लोग एक किलो एक वर्ग किलोमीटर के दायरे में सबसे कम लोग कहाँ रहते हैं, तो वो रहते हैं आपके कहाँ पर, अरुणाचल प्रदेश में। उसका रहते हैं मिजोरम में, उसके बाद सिक्किम में, उसके बाद मणिपुर, फिर नागालैंड। इन जगहों पर याद रखना आपको कि अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, सिक्किम, मणिपुर और लास्ट में कौन, लास्ट में आपका नागालैंड। तो ये पांच राज्य है न्यूनतम जनसंख्या जहां पर न्यूनतम जनसंख्या घनत्व है। तो कहां पर ज्यादा है कहां पर कम, यही चीज याद रखनी, तीन चीजें आपको याद रखनी। लिंगानुपात की बात करें, सर्वाधिक लिंगानुपात वाले पांच राज्य कहाँ है, तो आपके केरल में है, जहां पर एक हजार पुरुषों पर महिलाओं की कितनी है, महिलाएं कितनी, एक हजार चौरासी है। तो यहाँ पर क्या सर्वाधिक है। फिर तमिलनाडु है, तमिलनाडु देखो कम है यहाँ पर, और फिर आंध्र प्रदेश में भी कम है। तो टॉप फाइव में यूपी का स्थान नहीं आता, आपको पता होना चाहिए अभी, ठीक है, यूपी का स्थान नहीं आता है। तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाले कौन से हैं, केरल है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है। न्यूनतम लिंगानुपात वाले पांच राज्य कौन से, तो आपको न्यूनतम पता है कौन सा, हरियाणा पहले आता है, फिर जम्मू कश्मीर, फिर सिक्किम। हरियाणा, जम्मू कश्मीर, सिक्किम और पंजाब जो है पांचवें नंबर पर है। और देखिए यहाँ पर ध्यान रखना आपको उत्तर प्रदेश जो आपका है ये न्यूनतम लिंगानुपात राज्यों में कौन सा, नौ सौ बारह इसका, जो कि पांचवें नंबर पर है। ये न्यूनतम आपको देखना, आपको याद रखना कि कितना है, नौ सौ बारह है बस, ठीक है। चलिए सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाले पांच राज्य कौन से, सर्व सबसे ज्यादा जो आपका शिशु लिंगानुपात है वो कहाँ पर है, अरुणाचल प्रदेश में है, फिर मिजोरम में है, फिर मेघालय में है और फिर छत्तीसगढ़, फिर केरल। तो तीन ही याद रखने आपको, अपने कॉपी पे जब भी आप नोट्स बनाएंगे तो तीन चीजों, तीन डेटा ही नोट करना, उससे डिटेल में ज्यादा जरूरत है नहीं जाने की, क्योंकि ये अभी सेंसस नया आएगा तो एग्जाम तक अगर नहीं आ रहा तो आपको यही पढ़ के जाना है। न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाले पांच राज्य कौन से, तो हरियाणा देखो है, फिर पंजाब, फिर जम्मू कश्मीर, राजस्थान और फिर गुजरात आता है, ठीक है। चीजों को पढ़ते रहें, सुनते रहें, सही से सुन भी लेंगे ना तो भी आपको ये चीजें याद हो जाएंगी। अब साक्षरता की बात करें, आपको पता है सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाले पांच राज्य कौन से, तो सबसे ज्यादा साक्षरता आपके कहाँ पर, केरल में है, मिजोरम में है, गोवा में है और फिर त्रिपुरा में है। ये जो आपके क्या है साक्षरता की बात हो रही है। न्यून यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि सर्वाधिक साक्षरता कहाँ पर, तो सबसे ज्यादा साक्षर जो है केरल है, फिर मिजोरम, फिर गोवा है, ठीक है। अब न्यूनतम साक्षरता की बात होगी तो न्यूनतम साक्षरता में क्या आ रहा है, न्यूनतम साक्षरता आपकी कहाँ पर है, तो ये बिहार में है, अरुणाचल, फिर राजस्थान और झारखंड जो है चौथा स्थान है न्यूनतम साक्षरता में बात करें झारखंड क्या है, चौथा स्थान है। तो ये चीज ध्यान रखना सभी लोग।
नोट डाउन कर लेना इनको तो आपके लिए याद करना आसान हो जाएगा। अब देखिए सर्वाधिक पुरुष साक्षरता, सबसे पहले बात हुई साक्षरता की, फिर बात हुई सर्वाधिक, फिर सर्वाधिक पुरुष साक्षरता, फिर न्यूनतम पुरुष साक्षरता, फिर महिलाओं की बात होगी। तो चार तरह से आप डाटा को देख रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। केरल में है सर्वाधिक पुरुष साक्षरता और सर्वाधिक साक्षरता भी कहाँ पर है, केरल में है। मिजोरम और गोवा। अब देखो ये डाटा देखो सेम है, जो पुरुष साक्षरता का डाटा है और कुल साक्षरता देश की अगर बात हो रही है तो डाटा देखो तीनों आपके इंडेक्स क्या है, सेम है, ठीक है। तीनों क्या हो रहे हैं आपके, सेम हो रहे हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर केरल, मिजोरम, गोवा, और वही चीज यहाँ पर भी है। अब देखो न्यूनतम में आ जाओ फिर, तो न्यूनतम पुरुष साक्षरता यहाँ पर कहाँ पर है, तो बिहार, अरुणाचल और फिर आंध्र प्रदेश में। तो ये भी डाटा आपका सेम ही हो जाएगा पहले वाले से। अब देखो यहाँ पर दिया हुआ है कि महिला का, महिलाओं का सर्वाधिक महिला साक्षरता कहाँ पर है, तो ये भी आपका केरल में ही। भाई सिंपल सी बात है, केरल में क्या है, केरल में सर्वाधिक साक्षरता है तो वहां पर पुरुष और महिलाओं की साक्षरता कैसी होगी, सर्वाधिक होगी, ठीक है। अब बिहार में क्या, बिहार में महिलाओं की न्यूनतम साक्षरता होती है, यहाँ पर देखो तीन डाटा ये आपको ध्यान रखना। तो पुरुष पुरुष और महिलाओं में और टोटल साक्षरता में ये तीनों डाटा आपके सेम आ रहे हैं। इस तरह से आप लिंक बनाओगे, समझोगे तो चीजें याद हो जाएंगी। फिर महिलाओं के देखो, जैसे पुरुष में आपने देखा न्यूनतम पुरुष साक्षरता कहां पर, बिहार में, उसी तरह से न्यूनतम महिला साक्षरता की बात करेंगे। और यहां पर कैसे प्रतिशत की बात हो रही है, ध्यान देना इस चीज को, जो कि बिहार में है, फिर राजस्थान में, फिर झारखंड में, ठीक है। चलो आगे देखें यहाँ पर अब बात होती है ग्रामीण जनसंख्या और शहरी जनसंख्या के बारे में। तो सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत वाली, जहां पर सबसे ज्यादा आबादी कहां पर गांव में रहती है, उनका प्रतिशत में अगर बात करें सबसे पहले कहां पर है, तो सबसे ज्यादा गांव में रहने वाली आबादी आपके कहां पर, हिमाचल प्रदेश में। कहां पर, हिमाचल में, फिर बिहार में और फिर असम में। एक दो तीन, ये तीन चीजें हैं जो कि सबसे क्या हो रही प्रतिशत हो रही बात यहाँ पर, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या कहां पर रहती है, ये बातें हो रही। तो तीनों चीज आपको ध्यान रखनी, ग्रामीण जनसंख्या की बात हो रही है, अभी इसके बाद शहरी जनसंख्या की बात करेंगे। अब नगरीय जनसंख्या आ गई, नगरीय जनसंख्या जनसंख्या वाला क्वेश्चन पूछा गया आपके एग्जाम में कि सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या कहां पर है, तो प्रतिशत वाले में बात करेंगे तो गोवा में है, फिर मिजोरम में है और फिर तमिलनाडु में। और केरल यहाँ पर कौन सा चौ, चौथे नंबर पर है। कभी भी एग्जाम में केरल लगाया तो आपको लगाना नहीं ध्यान, केरल में साक्षरता जरूर पहले पर है, लेकिन नगरीय जनसंख्या वहां पर क्या है, चौथे स्थान पर आता है केरल नगरीय जनसंख्या के मामले में, और महाराष्ट्र क्या है, पांचवें पर है। डेटा को लिंक समझ लेना अच्छे से फिर करना। मिजोरम वगैरह हो सकता है आपके दिमाग में आइडिया नहीं, इसलिए क्वेश्चन पूछा जाएगा कि दूसरा स्थान किसका है, क्योंकि पहला तो आपको पता है भाई गोवा है, लेकिन दूसरा में आप मिजोरम सोच भी नहीं सकते हैं। देखिए सबसे सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या जो कि कहां पर, मिजोरम में दूसरा स्थान रखता है मिजोरम। महाराष्ट्र केरल आएगा तो आप जरूर लगाओगे, इसीलिए ध्यान देना इस चीज को। सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाले पांच राज्य देखो यहाँ पर, देखो सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत में पूछा गया तो देखो महाराष्ट्र नीचे था, यहाँ पर पूछा सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाले पांच राज्य कौन से, तो ये महाराष्ट्र है, उत्तर प्रदेश आता है दूसरे स्थान पर, फिर तमिलनाडु, फिर पश्चिम बंगाल और फिर आंध्र प्रदेश आता है। डेटा को समझ लेना, लिंक बना के समझोगे तो चीजें आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगी, फिर रटना नहीं पड़ेगा। अब न्यूनतम नगरीय जनसंख्या जो है, नगरीय जनसंख्या यहाँ पर तो प्रतिशत नहीं पूछ रहा, यहाँ पे क्या पूछ रहा, सीधा सीधा पूछ रहा, संख्या में पूछ रहा है। तो देखो यहाँ पर सिक्किम है, फिर आंध्र प्रदेश है, फिर नागालैंड, फिर मिजोरम, फिर मेघालय। तो पांचों आपको याद रखनी चीजें, पांचों चीजें याद रखनी आपको अच्छे से।
अब देखो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ठीक है, सर्वाधिक अनुसूची आपकी एससी की बात हो रही है कि सबसे ज्यादा कहां पर है घटते क्रम में, और यहां पर ध्यान देना ये प्रतिशत में पूछ रहा है, एससी आबादी जो प्रतिशत में सबसे ज्यादा कहां पर, सबसे ज्यादा है पंजाब में, ये क्वेश्चन पूछा गया है, फिर हिमाचल, फिर उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में क्या है, उत्तर प्रदेश में आपका कौन सा स्थान है, तो ये आपका देखिए यहाँ पर नंबर करना, ये आपका फोर ही है, ठीक है, ये फोर ही है, ये क्या है नंबर फोर ही आपका, ध्यान रखेंगे इस चीज को, ये फोर है, ये थ्री है। तीसरे पर आएगा पश्चिम बंगाल और दूसरे में हिमाचल, चौथा आपका क्या उत्तर प्रदेश है एससी आबादी में प्रतिशत में अगर बात करें। सर्वाधिक एससी जनसंख्या राज्य वाले अगर पांच पूछे जाएंगे तो यहाँ पर पंजाब नहीं आएगा क्योंकि प्रतिशत में पंजाब टॉप पर है प्रतिशत में, लेकिन जनसंख्या की अगर बात करें एससी आबादी तो कहाँ पर, ये आपके उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा है, फिर पश्चिम बंगाल और फिर बिहार में आता। तो क्वेश्चन पूछ क्या रहा है वो टर्म्स में, प्रतिशत टर्म्स में पूछ रहा है या जनसंख्या में पूछ रहा है। अब यहाँ पर नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश कोई भी अनुसूचित जन आ, क्या है जाति जो है निवास नहीं करती, यह भी क्वेश्चन पूछा गया है कि एससी आबादी कहाँ पर निवास नहीं करती है, तो आपके नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश में कोई भी एससी जो ट्राइब मतलब क्या है शेड्यूल कास्ट है वहां पर निवास नहीं करती है, ठीक है, इसी को समझ लेना। अब देखिए सर्वाधिक आपकी एसटी जनसंख्या वाले पांच राज्य कौन से, शेड्यूल ट्राइब्स की बात कर रहे हैं यहाँ पर, सबसे ज्यादा कहां पर, सबसे ज्यादा है मध्य प्रदेश में, फिर महाराष्ट्र में और फिर उड़ीसा में, ठीक है। अब देखिए यहाँ चीज देखना, झारखंड में एसटी जनसंख्या के मामले में क्या है छठे स्थान पर है, ठीक है, कितने स्थान, स्थान पर आता है, ये छठे नंबर पर आता है। इसकी जनसंख्या एसटी कितनी, तो यहाँ पर डेटा दिया हुआ है। तो आपको झारखंड पीसेस अगर आप देने जा रहे हैं तो इस डेटा को याद रखना, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है डेटा को याद रखना, यहाँ पर सिर्फ आपको क्रम याद रखने बस कि सबसे ज्यादा कहाँ पर ट्राइब्स हैं, तो सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, फिर उड़ीसा। कि सर्वाधिक अनुसूची आपकी देखो यहाँ पर बात हो रही है एसटी की, ठीक है, अनुसूचित जनजाति है, तो प्रतिशत वाले पांच राज्य देखो यहाँ पर देख रहे हैं। यहाँ पर प्रतिशत की बात करें तो प्रतिशत में किसका है, मिजोरम का है, नागालैंड का है, मेघालय का है, मिजोरम, नागालैंड, मेघालय, ठीक है। तो ये क्या है एसटी आबादी प्रतिशत में अगर बात करें नागालैंड, मिजोरम, नागालैंड, मेघालय, ये आपको जगह याद रखनी है कौन से हैं। चलिए एसटी जनसंख्या प्रतिशत के मामले में झारखंड जो है कितने ग्यारहवें नंबर पर आता है। देखिए जनसंख्या में कितने था, छठे पर था, और यहाँ पूछ रहा है प्रतिशत में, तो प्रतिशत में झारखंड आपका ग्यारहवें स्थान पर है, ठीक है। हरियाणा एवं पंजाब में कोई भी एसटी आबादी निवास नहीं करती, जैसे आपने अरुणाचल प्रदेश में देखा था वहां पर नहीं है, वैसे यहाँ पर क्या हरियाणा पंजाब में एसटी कोई आबादी निवास नहीं करती है। चलिए जनगणना 2011 के अनुसार केंद्र शासित यूनियन टेरिटरीज के बारे में बात करें, यहाँ पर यूनियन टेरिटरीज आपको पता है कि यूनियन टेरिटरीज क्या होती है, तो उनके बारे में बात करें अगर देखिए सर्वाधिक जनसंख्या वाला यूनियन टेरिटरी यूटी कौन सा है, इसको बोलते हैं ऐसे यूटी कर लेना, ठीक है, यूनियन टेरिटरी यूटीएस, ठीक है। दिल्ली है सर्वाधिक जहां पर जनसंख्या सबसे कहां पर, दिल्ली में है। दूसरा और तीसरा स्थान किसका है, तो पुदुचेरी का है और चंडीगढ़ का है। न्यूनतम जनसंख्या केंद्र शासित प्रदेश की बात करेंगे तो लक्षद्वीप है। यह भी क्वेश्चन आपके पूछा गया पीसीएस में है और यह भी क्वेश्चन आपके पीसीएस में पूछा गया है। ये जो, जो भी डाटा आपको दिख रहा है ये सारा कहीं ना कहीं एग्जाम में आपके पीसीएस में किसी ना किसी साल में पूछा ही गया, आपको समझ लेना है, इसको नोट कर लेना अगर चाहे तो।
बिना नोट के याद भी नहीं होगा। तो सर्वाधिक दस की वृद्धि दर वाले अगर पूछे यहाँ पर, सर्वाधिक दस की वृद्धि दर कहाँ पर? दादर नगर हवेली में है। और दूसरा तीसरा स्थान किसका? दूसरा है दमनदीप का, तीसरा है पुदुचेरी का, ठीक है। और न्यूनतम दस की वृद्धि दर की अगर बात करें यूटीज की, तो यहाँ पर है न्यूनतम कहाँ पर? लक्षद्वीप। अब देखिए आपने ऊपर देखा कि न्यूनतम जनसंख्या कहाँ पर है केंद्र शासित प्रदेशों में, तो लक्षद्वीप में है। उसी तरह से अगर यहाँ बात करें न्यूनतम क्या है, दस की वृद्धि दर भी आपके लक्षद्वीप में है। तो दोनों डाटा सेम हो गए तो आपके लिए आसानी हो गई चीजों को याद रखना। सर्वाधिक जनघनत्व वाले केंद्र शासित प्रदेश में तो सबसे ज्यादा जनघनत्व कहाँ पर? वही दिल्ली में होगा। दिल्ली में क्या जनसंख्या ज्यादा है तो यहाँ पर ज्यादा है। और न्यूनतम घनत्व वाले कहाँ, न्यूनतम जनघनत्व कहाँ पर? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह कितनी है? 46 है। जनघनत्व में दूसरा स्थान किसका है? तो चंडीगढ़ का आता है। दिल्ली के बाद किसका? चंडीगढ़ का, जहां पर नौ हजार दो सौ अट्ठावन लोग हैं। यहाँ पर तो ग्यारह तीन सौ बीस लोग हैं, ठीक है। अब चलिए यूटी के बारे में बात करेंगे जो कि लिंगानुपात के लेकर के, ठीक है। लिंगा लिंगानुपात में देखिए पुदुचेरी है और न्यूनतम में कहाँ पर है? तो ये आपका आता है दमन और दीव में, ठीक है। लिंगानुपात में दूसरा स्थान लक्षद्वीप का, ठीक है। तो इसीलिए ध्यान रखनी है आपको कि न्यूनतम किसका है, अधिक किसका है। सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात की अगर बात करें जीरो छह साल के बच्चे जो होते हैं उनका, तो कहाँ पर? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। और न्यूनतम की अगर बात करो तो न्यूनतम कहाँ पर आता है? न्यूनतम आता पर नई दिल्ली में। कहाँ पर? दिल्ली है। और दूसरा स्थान जो है वो पुदुचेरी का। देखिए सब जगह तो आपको दूसरा स्थान, पहला स्थान, आखिरी स्थान, तीन डेटा यहाँ पर आपको देखने मिल रहे हैं। तीनों डेटा को समझ लेना है। सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत अगर बात करें सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग कहाँ पर है? यूनियन टेरिटरी में, तो लक्षद्वीप में सबसे ज्यादा है, ठीक है। अब देखो ये कितनी है, 91.8% है। मतलब आपने केरल को 94, 94 देखा, यहाँ पर कितना 91.8% जो कि यूटीज है, यूटी है आपका एक। और न्यूनतम साक्षरता कितना है? तो न्यूनतम साक्षरता वाला आपका कौन सा? दादर नागर हवेली है, ठीक है। और साक्षरता में दूसरा स्थान दमन एंड दीव का आता है, साक्षरता में दूसरा। ये वाला क्वेश्चन पीसीएस में आया हुआ है एक बार। चलिए सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप है। कौन सा है? लक्षद्वीप है। न्यूनतम में कौन सा है पुरुष साक्षरता वाला? तो दादर नागर हवेली आता है पुरुष में। और बात करें अगर महिलाओं के सर्वाधिक साक्षरता वाले केंद्र शासित प्रदेश, तो यहाँ पर भी देखो क्या है, लक्षद्वीप है। तो ये दोनों डाटा क्या हो गए, सेम हो गए। अब जब ऐसे चीजें आपको मिले सेम तो आपको एक ही जगह पे लिखना है, जिससे आपको याद करना आसान हो जाए आपके लिए, ठीक है। समझ में आ रही सारी बातें? अब ये न्यूनतम महिला साक्षरता वाला कौन सा है? तो यहाँ पर भी देखो दादर नगर हवेली। तो बहुत आसानी हो गई चीजों को समझना, चीजों को लिंक बनाना, दोनों डाटा क्या हो गए, सेम हो गए आपके लिए। तो जब सेम है तो फिर कोई दिक्कत नहीं याद करने में, ठीक है। केंद्र शासित प्रदेशों में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या है कहाँ पर है? तो ये दिल्ली का है सबसे ज्यादा। और न्यूनतम कहाँ पर है? तो अंडमान निकोबार में क्या है, नगरीय जनसंख्या सबसे कम है, जो कि क्या है, यूटी है आपका। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? जनसंख्या की दृष्टि से तो लक्षद्वीप आता है, जो कि सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है जनसंख्या की दृष्टि से।
ठीक है, सर्वाधिक एससी जनसंख्या प्रतिशत वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा? चंडीगढ़ है, जहां पर सबसे ज्यादा क्या है, एक ऐसा यूटी जहां पर सबसे ज्यादा एससी आबादी पाई जाती है। और लेकिन दिल्ली जो है सर्वाधिक एससी जनसंख्या वाला क्या है, केंद्र शासित प्रदेश है यहाँ पर। ठीक है, ध्यान रखें इस चीज को। लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कोई भी एससी आबादी नहीं निवास करती है। तो कहां पर यूनियन टेरिटरी की बात करें, कहां पर? लक्षद्वीप और अंडमान में नहीं है। ठीक है, तो ये चीजें हो गई आपके लिए डाटा, और इंपॉर्टेंट डाटा है क्योंकि जो जनगणना का डाटा होता है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप कुछ भी नहीं पढ़ रहे हैं डाटा को लेकर, कुछ भी आपको डाटा याद, लेकिन ये डाटा आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए, याद होना चाहिए, क्योंकि तीन से चार क्वेश्चन, कभी कभी छह क्वेश्चन तक इस टॉपिक से पूछे गए। तो आपकी मुश्किल से एक आधे घंटे की वीडियो, मतलब चालीस पैंतालीस मिनट की वीडियो में सारी चीजें अपने आपको समेट कर दे दी हैं, तो आपको चीजें आसान हो गई आप सभी के लिए। तो उम्मीद करेंगे इसको पढ़ेंगे और नोट्स बनाएंगे, वीडियोस को दो से तीन बार देखना है, दोस्तों में शेयर कर देना और भी लोग इसको देखें और इसका बेनिफिट उठाएं। ठीक है, ओके, मिलते हैं अगली क्लास में।